जो उनको धोका देके, या उनको बरगला आके, या उनको गलत रास्ते पेपले जाके, ये काम करा रहा हैं, वो उनके सबसे बड़े दुश्मन है, मुसलमान सिरफ निशाना है, असली उनका हमला जो है न मनुस्पिति लागू करने का है, किसी के कास कोई प्रापटी ना हो, कि का एक जो आतंगवादी था उन्होंने यहने से लगाई ना जो जांगीरपुरी में हुआ वो ही तो भिहार शरीफ में हुआ है उसके सारे सबूत मौजूद है पानी हो जाएगा यह रस बीजपी वाले आतंगवादी संगठन गोशित हो जाएंगे फिर हम इनके चाइना और पाकिस्तान से लिंग जो है वो एक्सपोज हो जाएंगे सबसे ज़्यादा नुकसान में क्या कह रहा हूँ नितिश कुमार जी का हो रहा है और लालू यादव जी के बेटे तेजस्वी यादव जी का हो रहा है इस वकत दिहार में जो हो रहा है अडानी के खिलाफ बोलना इस वकत देश का हरेक नागरिक का फर्ज है हमारे देश का राष्ट बक्ती का धर्म यही है कि अडानी जैसे आदमी को एक्सपोज किया जाए उसके चाइना से कनेक्शन एक्सपोज किया जाए उसने कैसे हमारी डिफेंस पॉलिसी जाए चाइना को फाइदा पचाने के लिए इस पर इंवेस्टिकेशन पर था तो सी मुझे पर सवाल हो जाए कि आपने कहा है अमिश्या जी गए बिहार तो वहां पर जाग जाकर के लोग उकसा जाए जितने भरष्ट अद्रिकारी थे वह मिल गए आपने का लेकिन बिहार का सीम नितिश कुमार है अमिश्या नहीं है वहां की पुलिस किसके कांट्रोल होने चाहिए नितिश कुमार की आपकी बातों से लग रहा है कि आप नितिश कुमार को बचाने के कोशिश कर रहे हैं मैं बिल्कुल सही सही लग रहा है को मैं गलत नहीं कह रहा हूं यह बिल्क करें मुसलमानों को देखिए इसलिए मैंने आप से काया ना पहला काम हमारा क्या है हम अम्बेट करवा दिया हमारी तो कोई राजनीदी से मतलब नहीं है पहली कोशिश मेरी क्या है कि मैं नितीश कुमार जी को बचाओं क्योंकि वो मोदी जी और इस सारे से संग्डम के खिला रहा है कि उनके अफसर जो हैं के चारो तरफ वो उनको गुम्रा कर रहा है उनसे ऐसा काम करा रहा है जो उनके खिलाव जाएगा अगर वह नहीं समझते तो हम तो दिल्ली में यह काम कर रहे हैं पूलीस ऑफिसर और सरकारी अफसर और अमिच्छा जी के खिलाव कुद हमने म काइना अब उनको सारे सबूत चाहिए तो मेरे पास है ले ले लें लेकिन अगर फिर भी नहीं करते तो हम इंसाफ के रास्ते से पीछे नहीं हटेंगे हम फिर नितिश कुमार जी के अफसरों को भी और खुद नितिश कुमार जी का भी नंबर आएगा इस केस में अगर वह अब भी चेते नहीं है आपकी बात दूसर लग रहा है कि नितिश कुमार के ना सुन कर गया है हमिशा की सुन कुछ अफसर ऐसा कर रहा है कुछ अफसर ऐसा कर रहा है मैं सबूत इखटे करके लाया हूँ और उनके चारों तरफ जो है ना जो उनके एकदम नेक्स डोर जो ल रात में उन्होंने चीफ सेकेटरी नरेंदर मोदी जी यहां एहमद पटेल साब को दिली में सब को फोन करके बोला था लेकिन वो नहीं रुखा था ऐसा ही कुछ यहां भी हुआ है मैं सबूत एकटे कर ली है मैंने मैं इसलिए बता रहा हूँ कि मैं अराम से मेरा पहला करत रहा है वो उनके सबसे बड़े दुश्मन है सरकार चली जाएगी और प्रदान मंतरी नहीं बन पाएंगे जो हम सब लोग भी चाते हैं कि कोई ऑपोजिशन का वेक्ति प्रदान मंतरी बने हम तो दिल से मैं खुलके बोल रहा हूँ मैं उनकी मदद करना चाता हूँ लेकिन अगर वो नहीं करेंगे तो फिर हमारी मजबूरी होगी हम उनके खिलाब भी जाएंगे लेकिन सच्चाई का सास्ता नहीं दूसरे राज्यों जहां बीज़ेपी की सरकार है अगर वहाँ अपर जैसा हिंसा अगर होता जिस तरही के से मरसा जलाएगा मस्जिदों को तोड़ मैं इसलिए कह रहा हूं ना मुसल्मान जलाया जाता है कहीं उनकी हदीस नो को जलाया जाता है मुसल्मान ही नहीं SC, ST, OBC दूसरे माइनॉर्टी के लोग अपनी लीडर्शिप जितनी जल्दी बदलेंगे उतने ज्यादा भरोसे मन लोग आएंगे ये मैं एक बार नहीं BC बहार कह चुका हूं लेकिन जो आज के हाला आते हैं उसमें हमें किसी प्रकार से जो देश को खतम करने के लिए एक स संज़ लिजे इस बात को जब तक हम इस बात को नहीं समझेंगे मुसलमान सिरब निशाना है असली उनका हमला जो है ना मनुस्पृति लागू करने का है मनुस्पृति में किसका नुकसान होगा वो बता दीजे आप मुझे सबसे ज़्यादा नुकसान किसका हो मनुस्पृति से किसका इसके लिए तो मनुस्पृति आज तक इतनी मजबूत है इसके लिए तो जो हमारे सोकॉल मुस्लिम डूलर्स रहें 800 साल तक वो भी जिम्मेदार है ना, एक फर्मान से खतम कर देते, मनुस्पृति सबसे बड़ी दुश्मन है, शडूल कास, शडूल ट्राइब की OBC की, तो मनुस्पृति की जो मान सिखता है, वो उसकी दुश्मन है, तो मुसल्मान तो एक 15% है ना, उनका पेट सिरफ 15% की सारी प्रापरटी भर लेने से नहीं भरता, उनका पेट जब भरता है कि उनके अलावा सब उनके गुलामों, किसी के कास कोई प्रापरटी ना हो, किसी के पास कोई हक ना हो मनुवादि मान सिखता का पेट तभी भरता है तो 15% का सब कुछ भी लेके उनकी तो दाड भी गरम नहीं होगी आप समझे असली साजिश को असली निशाना शरूल का शरूल ट्राइब ओबी सी हैं मुसल्मान तो एक रास्ता हैं बहाना हैं क्योंकि इसकी वज़ा से वो सब को बेवाकूफ बना सकते हैं आपको बरगला सकते हैं आज एक ऐसे जो तंतर में फसादिया ना पॉलिटिकल कि कोई भी जो पार्टी RSS और उसके खिलाफ है वो बाहरी नहीं निकल पा रही है सच नहीं देख पा रहे हैं इसलिए तो सबका सबका यह हाल हो रहा है साउत में देखिया जो साउत में आप इनको देखिये स्टालिन साब को वो कामियाब है ना क्यों क्योंकि वो सही रास्ते पे हैं वो बिल्कुल इनको सीधा बोल रहा है उन्होंने नसे लगाई यह जो मनुवादी मानसिक्ता का आरेसेस का एक जो आतंगवादी था उन्होंने यहने से लगाई ना किसी और ने तो यहने से नहीं लगाई नितीश कुमार जी को आतंगवाद का मुकत्मा दर्ज करना चाहिए नहीं करेंगे उनका खुद का सबसे बड़ा नुकसान होगा Lenny लूगा इन सब के खिलाव सबूफ मैं दुंगा अब तो मैं इतने सबूफ एक दिन में ले आया हूँ मैं दस दिन जा कर बैटूँगा एक मैहीन जा कर बैटूँगा सारे सबूफ बिहार में से दे दूगा अज़र नितीस और तेजस्वी के वहां पर ना पहुंचना जहां पर मुसलमानों के साथ गटना है इस जहां मज़्व को जलाएगा ज़िसे जलाएगी कहीं ऐसा निगी एक जो मेज़ोरिटी तब का है हिंदू उसको कहीं नाखुस नाकर देश रहा हूं यही तो मैं कह रहा हूं यहीतों समझने की बात है हिंदू किसे मानते है मनुवाद इमान सेकता के लोग सिरफ अपने so called upper caste को बाकी सब तो शूद और अवर्ण है न यही तो समझा रहे है कोई यह हिंदू मुस्लिम है ही नहीं यह मनुवाद वर्सिस मुस्लिम चल रहा है और मनुवाद का असली लड़ाई किस से है बावा साथ डॉक्टर भीम राम बेटकर से यह अलग बात है कि उनका निशाना मनुवाद का निशाना मुसल्मानों के लिए इसलिए कि इसको वो अच्छी तरह से ट्विस्ट करके बागी सब लोगों को इकटा कर सकते हैं बागी सब लोगों की भावना है भढ़का सकते हैं जूटी अपनी दोकागड़ी से फ्रोड से असली लुक्सान तो नितीश कुमार पर कटाच करते हुए यह कह रही है कि राम नौमी पर जो भी हुआ आप उदारन योगी जी का देख सकते हैं कि राम राज चल रहा है अब तो सभी को सबूत मिल गया नहीं सबूत तो मैं दूँगा ना मैं यही तो कह रहा हूँ योगी जी के खिलाफ जो उनके अफसर है उनके खिलाफ भी हाई कोर्ट में पेटिशन पेंडिंग है पर यहां तो नितीश कुमार जी है ना फ्री अन्फेर इंवेस्टिकेशन करा सकते हैं जो जांगीरपूरी में हुआ वो ही तो बिहार शरीफ में हुआ है उसके सारे सबूत मौझूद है जांगीरपूरी का भी इस बार क्यों नहीं हुआ क्योंकि हमने वो आतंगवाद की घटना की दिल्ली पुलिस के अधिकारियों समेथ नाम लिखके करा रखिये ना कंप्लेंट उसके बाद ही तो इन्होंने इस बार ठीक किया है तो आज तक ना दिल्ली दंगों के केसिस आप आके मेरे साथ स्टड़ी कीजे कोई भी मैं आगको दावत देता हूँ उसमें ये साजिश शामिफ साबित हो रही है न के पुलीस के अधिकारी मिले हुए थे जो मुस्लिम कम्यूनिटी के जो कंप्लेंट्स थी वो लिया ही नहीं गई जूटी कंप्लेंट्स भी थी जो दूसरे पक्षित दी गई थी उसको सच्चा बना के पेश किया गया खुद मुसल्मानों को मारने के लिए जो मुसल्मानों को मुल्जिम बना दिया गया जो पुलीस की कारवाई है यही तो मैं नितिश कुमार जी को कह रहा हूँ इमांदार अफसर भेजिये दो मिनिट में दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा यह रसस बीज़पी वाले आतंगवादी संगठन गोशित हो जाएंगे फिर हम इनके चाइना और पाकिस्तान से लिंक जो है वो एक्सपोज हो जाएंगे एक इन्वेस्टिगेशन शुरू तो करा है जब भी चुनाव नियुक करता है उससे पहले सारे वोटर ढूंडिये जाते हैं जब तक नहीं करेगी जब तक उसके चारों तरफ पैसे से खरीदे वे या आइडियोलोजी से खरीदे वे या डराए हुए लोग प्लांट करके लीडर को मिजगाइड नी करें सबसे जब नुकसान में क्या कह रहा हूँ नितिश कुमार जी का हो रहा है और लालू यादव जी के बेटे तेजस्वी यादव जी का हो रहा है इस वकत दिहार में जो हो रहा है हम क्या कह रहा है मैं कह रहा हूँ मुसल्मानों के पक्षम investigation बिलकुल नहीं होनी चाहिए निश्पक्ष investigation होनी चाहिए और उसमें यह साफ्ष निकल के आएगा कि ये लोग विदेशी ताक्तों के हाथ मिलके ये देश को तोडने की कोशिश कर रहा है फिर आपको नजर आएगा न कि क्या है हिंदुराष्ट तब उसके बाद एक ही इंवेस्टिकेशन से पूरा देश जो है साफ हो जाएगा समिधान बच जाएगा देश बच जाएगा अब इसका सबसे ज़ला फाइदा नुकसान किसको होगा है नितिश कुमार जी और बागी लोगोत ओड़ाने